जितने घर के किराएं नहीं है उससे डबल बिजली के बिल दिये जा रहा है के अलेक्ट्रिक माफिया को कराची के साड़े तीन करोड लोगों पर करिंदिगी के लिए छोड़ दिया गया है एक लाग चौसाट हजार का एक मीटर से कि फिर फोई हशर होगा जो इनको मार पीट करके निकालना पड़ेगा सर 44,000 रुपे बिल आया है 10,000 रुपे टेक्स लगके आया है आखरी अपनी असलियत शाबाद शरीप ने दिखा दी चलते टेम सब के टेक्स बढ़ा दिये पेट्रोल बढ़ा दिये गेस बिजली के बिल बढ़ा दिये आओ इनके बाद आप बिल कर दे आपे भाई क्यों ज नहीं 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 चाहते है। तर चीजों को खरीदने की कुवते खरीद रखता हूं। मगर इस वग जो यूनिट है वो 65 रुपे आ रहा है और चार्जिस टेक्सिस वगरा लगाने के बाद अवाम परीशान है बहुत बुरे हाल में अपने आपको कोस रही है पाकिस्तानी होने पर वो कह रही है ये सजा मिल रही है इस मुल्क में रहने के लिए आए आपको पर लिए इन्हों ने अपने बिल्डिंगे मना लिए अपने बाहर मुल्कों में मकान मराली इनको इतनी शर्म गहरत नी आखरी अपनी असलियत शाबाद शरीप ने दिखा दी चलते टेंप सबके टेक्स बढ़ा दिए पेट्रोल बढ़ा दिए ये मामला दाल दिये निगर जब सबी तुम्हीं लूटके ले जाओगे तो निग्राण वाला क्या करेगा वो तो आगे तीन महीने के लिए वो क्या करेगा जनाब कितना बिल आगे आपका बाई पिछले महीने 590 यूनिट थे और 24 अगा बिल था अब हमने बिल कम करके 77 यूनिट कम कर दिये 522 पर इस दफ़ा बिल आया है 33,000 रुपे का पिछले मेने 599 यूनिट थे 24 अगा बिल था है यहने की यूनिट 77 यूनिट कम होगा है और बिल 11,000 रुपे बढ़ गया है अच्छा ऐसा हुआ है कि पिसली दफ़ा आप लोगों ने यूनिट ज्यादा हुए तो पर आप लोगो 40,000 रुपे है अब बताएं किसी से यार दोस्तों यारो से करना पड़ता है किसी से उधार लेके इनका नहीं करो तो आभी यहां पर आए वे काटने के लिए आगए बोले आपने बिल जमा करा हूँ मैंने कैसे करा हूँ बताओ चिल मेरे पास बिल जमा कराने के लिए पैसे निकालना पड़ेगा बताएं आपके क्या मसला सर यह मसला देके एक लाग चौंसाट हजार का एक मीटर से किसरा मीटर का एक लाग पांच अजार रुप है बताएं कहां पर कितना यूज़ कर रहे हैं आपकितने यूनिट इस्तमाल कर रहे हैं यह देखें ना इन्हों ने 24 256 इनूर एक लिखा 1860 इनूर अब क्या हमने साला फैक्टरी लगाए हुए है घर का अब ही रेजिदेंशियल के इतना आ रहा है तो इनको कुछेगा अल्ला भी तो नहीं को सबक पड़े हैं कितने बना रखें अब हम लोग तो पागल होगा हम जमा करकर के बिलियार हर महीन है यही चक्कर है आओ इनके बाद आप बिल जमा कर दे हैं अब भाई क्यों जमा कर दूं माद अच्छो तुम लोग देखो तो सही ना भैंचो तो दूसरे को खून पीरो तुम लोग अभी बोलकर आया हूं तो कहने लगे जाओ जाकर हना जाकर हंगामा करो अभी जैसे कोई जलजला आ गया हो इनके ओपर कोई सुनामी आ गया हो या इनके ओपर कोई वापत आ गया हूं इस तरीकाब बिल आ रहा है यह भी बिल आया इjänतना महय खुम टुम च्छू आपको और इनका गम घुटसा दिखाते है कि अइसा है प्रवाइस एजार रुपे बिल आया है और उस पर दस एजार रुपे टेक्स लग के आया है मतलब चावालिज एजार तो मतलब के आपके फिफ्टी फोर आगिया है 54 थाउजन का बिल आभी देंगे ये माफिया को इन कजाबों को ये बदमाश खोरों को देंगे और उसके बाद इन्होंने निया मीटर लगाए ना उसमें अर्थ का वो सिस्टम करके चले गए ताके मीटर रोड तेज चले बिल डबल आए इतनी हम बिजली यूस करते नहीं है गर से किराए का है? गर से किराए का है एन्हों करया गए 30,000 रुपे और जो है ना तक्रीबान तीन मंदिला मावाने और दो मीटर में एक में 24,000 अगर का किराए 30,000 रुपे और बिजली का बिल आ रहारा चावाथ हजारोपे अब कहां गाए खाएं मतलब के जितना किराए ह उससे जादा आपका बिजली का बिल आ रहा है अब हमारे पास मौझूद है के अलेक्टिक के दफ्तर के बाहर ही ऐसे परिशान लोग जो के सर पकड़ के बैटे में क्या किया जाए इतना बिल आगे जी असलाम अलेकुम बालुम सलाम यह देखें उननचास कई इनों ने कितना बिल बेह जाए उनके कुछ भी नाइन यूनिट पे आठ अजार रुपे आपको दे रहे हैं पाच अजार चेह सो एक सट क्या क्या कहना चाहेंगे हुकूमत वक्स से इतना ज्यादा जल्म कर दिया है जल्म बहुत हो गय थीजिए अगले शेयुन का यहीड़े एक दोस्त विनिट जाए ज़ा रहा है तो फिर ये 5600 आसे ऐले उजा यह पताएं तक हम भूकते हैं यह घर का विल यह देखें एक 122 यृणुन का बिल पाँजार एक जार एक सो पांट वाइस शलाएज जार रहा है तो पर यह पां जो पर आप जो डेयु प्रिय प्रकाफंट के लागा आप यह तदेखें रावाश पेट का चिब आप यह तक रुछन है भागले मैं अपेट हएक किया वीर्ड़ाएं किया हमें मैं इस ऐख सब्सक्राइब्स गोड़ाय गाए और तक रुछा तकरीबं आपने यह बिजली ग पर गैस का बिल पर उसके बाद पानी पर उसके बाद तकरीमन यह आपके तो 20,000 रुपे तो इसी में खर्च हो जाते हैं और सब छोड़ दें यह सिरा आपको जर्मन यह चीदे आपके सामने है हर मैने एक बिल्य मेरा शार्ड मेरा सारे बिल किलियर है यह मेरे साथ अजार यह कौन से आपके पसंदीदा लोग है इन मौाइदों को खतम करो और पिजली का बिल कम करो यह आई पी पीज वाले चंड चंड लुटेरे हमें लूट रहे हैं और अवाम के उपर बोई जाल रहे हैं टेक्स खतम करो यह आई पीज के मौाइदे रिवाइज करो और फिर उ के लिए छोड़ दिया गया है ये के अलेक्रिक माफिया पाकिस्तान के खजाने का नादेहंदा माफिया है मैं पूछना चाहता हूँ उस वाइड कॉलर क्रिमनल से जिसने दो दिन पहले कराची के अवाम को धंकी दिये मैं पूछना चाहता हूँ तुम तुम किस खीमत में अपने मालकों को खुछ करने के लिए कराची के लोगों पड़ पिजली के भं गिराते हो 662 अरब रुपे के तुम ना देहन दाओ तुमारा लाइसंस कैंसल होना चाहिए जी नाजरीन आपने देखा अवाम कितनी जादा परिशान है सिर्फ एक ही बात बोले जा रही है किस जुर्म की हमें सजा मिल रही है अवाम तो सिर्फ जहनी अजियत से ही मर जाएगी अवाम को तो जहनी तोर पे मफलूच कर दिया गया है अवाम परिशान हो गई है, अवाम बेयारों मददगार हो गई है, बेयासरा हो गई है, जमीन से लग गई है अवाम कह रही है कि हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है, हमारा कोई नहीं है अवाम की तरफ से ये स्टेटमेंट आरिये ना अजिरिन मौतराम।